हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope भाई हमेशा की तरह आप लोग गर्दा उड़ा रहे होगे। आज गर्दा उड़ाने के लिए फाइनली हम लोग पास V30 आ गया। बहुतों का डिमांड था कि भाई V30 का भी रिव्यू करना है। V30 Pro का हम लोगों ने देखा था क्या धमाकेदार कैमरा उसका, तो जिसका कैमरा हम लोग टेस्ट करने वाले हैं, इसमें क्या क्या प्लस पॉइंट्स है, क्या क्या नेगेटिव पॉइंट्स है, वो भी बात करेंगे। वैसे आपको एक चीज़ बता दें कि V30 Pro से ये इसका कैमरा सिस्टम जो है काफ़ी कुछ अलग है, प्रोसेसर अलग है, जिसकी वजह से क्या होता है कि काफ़ी कुछ ऑप्टिमाइजेशन ये सब भी डिफरेंट है। तो जिसको टेस्ट करने वाले कि तीस हज़ार के रेंज में ये फोन आपके लिए कैसा स्टैंड करता है। इस फोन में आपको मिलता है सेवन जेन थ्री प्रोसेसर, जो कि हार्डवेयर के मामले में बोले तो ठीक ठाक है, आपको कैमरा में काफ़ी कुछ सपोर्ट करता है, इसमें काफ़ी कुछ सपोर्ट नहीं करता है। तो ये प्रोसेसर जो है डे टू डे लाइफ के लिए ठीक है। हम लोगों ने जितना टेस्ट किया था उतना कुछ हमको कोई कहीं भी कोई कंसर्न नहीं दिखा, हीट वाला कोई इशू नहीं दिखा। तो normal day to day life के लिए प्रोसेसर जो है अच्छा हैंडल करता है। डिस्प्ले का बात करेंगे तो भाई ये 6.78 इंच का डिस्प्ले है, सेम डिस्प्ले आपको मिल जाएगा जो कि प्रो वेरिएंट में मिलता था। यहाँ पे भी आपको ब्राइटनेस जो है काफ़ी ज़्यादा है, एकदम ब्राइट, बहुत ब्राइट फील होता है डिस्प्ले। कहीं भी कोई भी कंसर्न वाला चीज़ नहीं था। 1200 नीट्स का पीक ब्राइटनेस है नॉर्मल मोड में, मतलब हाई ब्राइटनेस मोड में, और 2800 नीट्स का पीक ब्राइटनेस है एच डी आर मोड में। और डिस्प्ले जो है बहुत ही बढ़िया है। डिस्प्ले के मामले में कोई भी हमको कंसर्न यहाँ पे नहीं दिखा है। बैटरी की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, अस्सी वाट का चार्जर जो है बॉक्स में मिल जाता है, बिल्कुल प्रो वेरिएंट की तरह। और एंड में आपको बताते हैं कि बैटरी जो है टेस्ट करने के बाद कितना बचा है।
तो हम लोगों के पास एक अपडेट आया था, हम लोग अपडेट करने के बाद इसको टेस्ट कर रहे हैं, तो देखते हैं क्या क्या अपडेट में कुछ चेंजेस वगैरह हुआ है या नहीं।
तो भाई बात करते हैं कैमरास का, कैमरा कैसा क्या है, क्योंकि V30 Pro का कैमरा बहुत ही नेक्स्ट लेवल निकल के आता है। हार्डवेयर उसमें बहुत तगड़ा था, इसमें भी आपको हार्डवेयर बढ़िया है। वहाँ पे आपको प्राइमरी कैमरा जो है सोनी का मिलता था, यहाँ पे ओमनी विजन मिलता है। ये ओमनी विजन का O V fifty E sensor है, 50 मेगापिक्सल का, एफ वन पॉइंट नाइन अपर्चर के साथ। सेंसर साइज जो है उससे थोड़ा सा छोटा है, one by one point five inch का सेंसर है, और ये कहीं ना कहीं काफी अच्छा सेंसर है, ऐसा बात कुछ नहीं बोलेंगे। ओ I S में मिल जाता है। और यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ एस नहीं मिलेगा, फोर के थर्टी एफ एस मिलता है।
तो फिलहाल शटर लैग देखते हैं इस फ़ोन का। Camera open, normal mode, one two three start. ठीक ठाक शटर लैग अभी तक तो दिख रहा है। अब देखते हैं कितना फ़ोटोज़ क्लिक कर पाया है, क्योंकि यहाँ पे क्लिक होता हुआ दिख रहा है फ़ोटोज़। तो थोड़ा सा शटर लैग है इस फ़ोन में। अराउंड इतने देर में 28 फ़ोटोज़ क्लिक किया इसने, तो ठीक ठाक बोलेंगे, बहुत अच्छा नहीं बहुत बुरा भी नहीं। एक इफेक्ट मास्टर मोड है जिसको आप यूज़ कर सकते हो। ऊपर अगर सेटिंग्स में जाओगे तो यहाँ पे मिल जाता है। इसको आप टैप करने के बाद देख सकते हो ये कलर बूस्ट करेगा, लेफ्ट टू राइट करेंगे तो कलर बूस्ट करता है, सैचुरेशन जो है उसको कंट्रोल करता है, और ऊपर से नीचे करेंगे तो ये एक्सपोजर को कंट्रोल करता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है फोटोग्राफर्स के लिए।
तो देखिए अगर फ़ोटोज़ का बात करेंगे यहाँ पे तो सबसे पहला चीज़ आपको कलर्स जो है बूस्टेड मिलने वाला है। डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसमें आपको विविड मोड में आता है, ये कलर्स आपको बूस्ट करता हुआ मिलेगा। यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग में जितना भी फोटोज़ लोगे उसमें डिटेलिंग बहुत ही बढ़िया मिलता है, शार्पनेस कॉर्नर टू कॉर्नर है, डिटेल्स बहुत ही बढ़िया मिलता है।
वीवो का प्रोसेसिंग है तो आपको यहाँ पे कंसर्न वाला चीज़ बिल्कुल नहीं बोलेंगे। एज टू एज शार्पनेस है और यहाँ पे जो शेडोज़ वाले पार्ट है उस पर आपको कहीं भी नॉइज़ देखने को नहीं मिलेगा। डे टाइम में तो बिल्कुल भी आपको नॉइज़ वगैरह नहीं मिलेगा। ह्यूमन सब्जेक्ट में फेस वगैरह जैसे ही दिखेगा वो थोड़ा सा चिकना सॉफ्ट करता है, लेकिन अच्छा फोटोज़ निकल के आता है। कहीं भी ओवर ब्राइट वाला चीज़ हमको ऐसा फील नहीं हुआ। अगेंस्ट the light वाले फोटोज़ में भी हमको अच्छा वेल बैलेंस्ड फोटोज़ मिला था। डायनेमिक रेंज बहुत ही बढ़िया है, शैडो और हाईलाइट को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करता है। तो ये सब चीज़ हमको काफ़ी बढ़िया लगा। बेस्ट पार्ट है वीवो के फ़ोन में आपको low light capability, artificial light में जो फोटोज़ है वो बेस्ट निकल के आता है। कोई भी आप सेंसर लगा के दे दो वो फोटोज़ आपको अच्छा देगा, ब्लू स्काई देख सकते हो। तो ये सब चीज़ जो है कलर्स थोड़ा सा सैचुरेटेड है, लेकिन फोटोज़ का क्वालिटी बहुत ही बढ़िया निकल के आएगा। तो अगर आपको बूस्टेड कलर्स फील होता है तो राइट साइड में आप देख सकते हो कलर्स कितना कम है, वो नेचुरल कलर मोड में लिया गया है, तो एक एडवांटेज हो जाता है। और आप फ्लैश का डिफरेंस देख सकते हो, डिफरेंट जो फ्लैश है मोड है, सेंटर वाला जो फ्लैश है वो सबसे बेस्ट निकल के आता है क्योंकि वो ऑरा लाइट है।
तो अगर अल्ट्रा वाइड का बात करें तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का सैमसंग का जे एन वन सेंसर है F two point zero aperture के साथ, one by two point seven six inch का सेंसर है ये, और ये ten eighty P thirty F P S shoot करता है। यहाँ पे फोर के अल्ट्रा वाइड से हटा दिया गया है। सेम सेंसर आपको वी थर्टी प्रो में भी मिलता था।
तो थर्टी थाउजेंड के रेंज में सबसे ज़्यादा जो स्ट्रगलिंग चीज़ होती है वो होती है अल्ट्रा वाइड। यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं किया गया है। जैसा कि आपको पता है कि मेगापिक्सल मैटर नहीं करता है, लेकिन आप कभी-कभी आपका मैटर डेफिनेटली कर जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे फोटोज़ देख के आप ये बोल ही नहीं सकते कि अल्ट्रा वाइड का फोटोज़ है, जो डिटेलिंग वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा। इवन जो ह्यूमन सब्जेक्ट वाला फोटोज़ था उसमें भी आप देख सकते हो वाइडर व्यू बहुत ही ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये आठ मेगापिक्सल से तो लाख गुना बेहतर फोटोज़ आपको निकाल के देता है। अगेंस्ट the light वाले फोटोज़ में बिल्कुल भी लो नॉइज़ के साथ फोटोज़ देता है, जो कि आठ मेगापिक्सल वाला कभी दे ही नहीं सकता है। और सबसे बेस्ट पार्ट कि आप लो लाइट में जो फोटोज़ लोगे वो भाई बेस्ट क्वालिटी का। थर्टी थाउजेंड के रेंज में जो आपको अगर अल्ट्रा वाइड फोटोज़ चाहिए जो आपको बेस्ट क्वालिटी का फोटोज़ निकाल के दे, तो ये फ़ोन आपको मतलब कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करने वाला है। बहुत ही लो नॉइज़ के साथ अच्छा फोटोज़ आपको निकाल के दे देगा। तो यहाँ पे कलर शिफ्टिंग, एक्सपोजर शिफ्टिंग आप देख सकते हो प्राइमरी और अल्ट्रा वाइड में बहुत ही कम है। हम ना कम के हिसाब से ही बोलेंगे क्योंकि भाई जिस प्राइस पे फ़ोन है यहाँ पे ये सब चीज़ में मिलना मुश्किल हो जाता है। और सबसे बेस्ट चीज़ आपको कि इस प्राइस पे आपको मैक्रो शॉट्स मिल जाता है, वो भी पचास मेगापिक्सल का, वो आप इसके अल्ट्रा वाइड से क्लिक कर सकते हो।
यहाँ पे कोई टेलीफोटो लेंस वगैरह नहीं है, लेकिन आप पोर्ट्रेट शॉट जो है वन एक्स टू एक्स दोनों पे ही ले सकते हो। यहाँ पे काफ़ी कुछ फिल्टर्स मिल जाएगा, जैसे कि वी थर्टी प्रो में आप लोग को जाइस का फिल्टर्स मिलता था, यहाँ पे जाइस का कोलेबोरेशन नहीं है तो जाइस के फिल्टर्स नहीं मिलते हैं।
तो अगर थर्टी थाउजेंड के रेंज के हिसाब से अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट शॉट्स जो है वीवो का वो तो पता है आपको कि बेस्ट क्वालिटी का मिलने वाला है। एज सिलेक्शन के लिए आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा, हमको कहीं भी ऐसा बिल्कुल भी इस चीज़ में फील नहीं हुआ कि एज सिलेक्शन को लेके हम कोई कंप्लेन वगैरह करें। कलर्स बूस्टेड है, लेकिन हाँ डायनेमिक रेंज एक दो जगह गड़बड़ हुआ था। हमने कई सारा फोटोज़ लिया, इसमें डायनेमिक रेंज सही था। फेस को आपको ब्राइट करेगा, चिकना करेगा, ये सब चीज़ आप ध्यान रखना। सॉफ्ट करता है, आर्टिफिशियल लाइट में खासतौर पे अगर आप जाओगे तो थोड़ा ज़्यादा सॉफ्ट करता है, लेकिन डिटेल्स बहुत ही बढ़िया निकाल के देता है। बेस्ट क्वालिटी का पोर्ट्रेट शॉट्स आप क्लिक कर सकते हो। इसका एक और एडवांटेज है कि आप ऑरा लाइट जो है वो यूज़ करके फोटोज़ लो, एक्सट्रीम डार्क डार्क वाले सिचुएशन में मस्त फोटोज़ निकाल के देगा।
अगर आप जूम वगैरह करते हो तो 20x तक का डिजिटल जूम दिया गया है। आपको प्रो वेरिएंट में भी 20x था, जबकि 2x उसमें टेलीफोटो था, स्टिल उसमें 20x दिया गया था, यहाँ पे भी 20x है। और हम लोग को 5x तक यूजेबल शॉट मिला, उसके ऊपर आप जाते हो तो वहाँ पे आपको जो है क्वालिटी जो है डिक्रीज होते चला जाता है। 20x का शॉट जो है यूजेबल नहीं है, आप मैक्सिमम 10x तक ही काम चलाओ, काम चलाओ निकाल सकते हो, 5x तक अच्छा फोटोज मिलेगा। फ्रंट कैमरा का बात करें तो सेम अल्ट्रा वाइड वाला फ्रंट कैमरा है जो कि प्रो वेरिएंट में भी था आपको 50 मेगापिक्सल का सैमसंग का J N one sensor F two point zero aperture के साथ ये 20 एम एम का वाइडर व्यू देता है, तो आप वाइड शॉट्स ले सकते हो। यहाँ पे one by two point seven six inch का सेंसर है और ये काफ़ी कैपेबल सेंसर है।
तो अगर फ्रंट कैमरा का फोटोज़ देखोगे तो अगर आपने V30 Pro का देखा होगा रिव्यू, कुछ वैसा ही फोटोज़ वगैरह है। वाइडर व्यू काफ़ी ज़्यादा है, पॉइंट एट एक्स मतलब कि ट्वेंटी एम एम का वाइडर व्यू मिल जाएगा पोर्ट्रेट मोड में भी और नॉर्मल मोड में भी। दोनों मोड में आपको अच्छा फोटोज़ निकलता है। फेस थोड़ा सॉफ्ट करेगा, चिकना करेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखना। पोर्ट्रेट मोड में थोड़ा ज़्यादा करता है, नॉर्मल मोड में कम। अगेंस्ट द लाइट भी फोटोज़ में बढ़िया एक्सपोजर हैंडल किए हुए रहता है, चाहे वो शेडोज़ का पार्ट हो या फिर हाईलाइट्स का पार्ट हो, दोनों को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करेगा। तो यहाँ तक तो इन सब चीज़ों में हम बोल सकते हैं फ़ोटोज़ के मामले में जितना भी हम लोगों ने देखा डेफिनेटली बोल सकते हैं ये फ़ोन जो है थर्टी थाउजेंड के सेगमेंट में अगर बोलें तो वन ऑफ द बेस्ट आप आउटपुट वगैरह सारा कुछ दे देता है। इवन लो लाइट का जो फोटोज़ वगैरह था, एक्सट्रीम डार्क में भी फोटोज़ अच्छा हैंडल करता है। डिस्प्ले फ्लैश जो डिस्प्ले ऑरा लाइट है उसको भी यूज़ करके बढ़िया एक्सपोजर वगैरह हैंडल करके आपको फोटोज़ निकाल के दे देगा।
तो प्रो मोड में रॉ फाइल का साइज़ देखते हैं। प्रो मोड में गए, रॉ फोटो है, ये मैंने क्लिक किया फ़ोटो, यहाँ पे 25 एमबी का फ़ोटो आता है। लगभग 50 मेगापिक्सल वाले जितने भी फ़ोन है उसमें 25 एमबी का ही फ़ोटो आता है।
तो अगर कैमरा सेटिंग्स का बात करें तो कैमरा ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलता है। यहाँ पे अल्ट्रा वाइड का टॉगल है। अच्छी बात यह है कि जर्क के साथ थोड़ा सा ही जर्क है। ऊपर आप जाओगे तो यहाँ पे विविड कलर मोड, टेक्सचर्ड और नेचुरल कलर मोड है। नेचुरल कलर जो है नेचुरल कलर्स के लिए है। यहाँ पे काफी सारा ऑप्शन है। ऑरा लाइट ऑन करना है तो ऑरा लाइट, फ्लैश ऑन करना है तो फ्लैश, दोनों चीज अलग अलग है। और ऑटोमेटिक रखना है तो ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है। नाइट मोड है, यहाँ पे भी काफी सारा और ऑप्शन है एस्ट्रो फोटोग्राफी ये सब करने के लिए भी। वीडियो मोड में आप जाते हो तो यहाँ पे एफ का ऑप्शन है, इसको आप प्रेस करोगे तो बोके वीडियो जो है उसका ऑप्शन मिल जाता है। मोड सेटिंग में आप जाओगे तो high resolution mode, panorama mode, document mode, slow motion mode है, टाइम लैप्स मोड है। टाइम लैप्स अच्छा ये है कि आप 4K तक शूट कर सकते हो, लेकिन अल्ट्रा वाइड का इसमें ऑप्शन नहीं मिलता है। टेन एटी पी में आपको अल्ट्रा वाइड मिलेगा। Dual view mode, live photo mode, snapshot mode, food mode, ये सब एडिशनली आप स्पेशल फीचर्स में आपको मिल जाता है।
तो अगर 4K videos का बात करें तो यहाँ पे 4K 60 FPS का सपोर्ट नहीं है, लेकिन 4K में अच्छी बात यह है कि आपको रियर कैमरा में, प्राइमरी कैमरा में EIS का सपोर्ट मिल जाता है। OIS भी बढ़िया से काम करता है, एक्सपोजर बढ़िया हैंडल करता है। डे टाइम में हम लोगों ने जितना भी वीडियोस वगैरह क्लिक किया बहुत ही बढ़िया डिटेलिंग के साथ वीडियोस वगैरह निकलता है। स्टेबिलिटी हमको बढ़िया लगा, अगर फोर के सिक्सटी एफ मिल जाता तो भाई वही हो जाता बात, वी थर्टी प्रो को क्यों ही लाते, इसलिए यहाँ पे नहीं दिया गया। इवन जो फेस पे लाइट्स वगैरह पड़ रहा है ह्यूमन सब्जेक्ट में अगर देखें तो उसका बढ़िया एक्सपोजर हैंडल करता है। ये है कि आपको डार्क नहीं होने देगा, मतलब बोलते हैं ना कि फेस दिखेगा तो ब्राइट करके रखेगा वीडियो को, और फेस नहीं दिखेगा तो एक्सपोजर डाउन करता है। और हम लोग टेन एटी पी में लो लाइट में वीडियो लिए थे, आ, ये क्यों ये इसलिए लिए क्योंकि यहाँ पे आप कैमरा स्विच कर सकते हो, फोर के में कैमरा स्विचिंग सपोर्ट नहीं करता है। एक्सपोजर बढ़िया है, हैंडल बढ़िया करता है। और जी यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि बढ़िया बढ़िया फ़ोन स्ट्रगल करते हैं, तो ये जो डार्क एरिया है यहाँ पे एक्सपोजर दे पाना बहुत बड़ा बात होता है किसी फ़ोन के लिए। तो एक्सट्रीम डार्क में भी अगर आप जाओगे तो बढ़िया वीडियोस आप निकाल सकते हो। और अल्ट्रा वाइड में स्विच करने के बाद भी हमने देखा कि विजिबल है, कंटेंट जो है विजिबल है, तो ये पावरफुल अल्ट्रा वाइड कैमरा है। और एक्सपोजर हैंडलिंग जो है इसका लो लाइट में भी ठीक ठाक बढ़िया लो नॉइज़ के साथ हैंडल कर लेता है। अगर डे टाइम में अल्ट्रा वाइड आप लेते हो, टेन एटी पी तक लिमिटेड है, ये फोर के सपोर्ट नहीं करता। आप कैमरा स्विच कर सकते हो, यहाँ पे क्वालिटी बढ़िया है, ई I S काम करता है। यहाँ पे वाइडर व्यू ठीक ठाक मिलेगा, बहुत ज़्यादा वाइड नहीं मिलेगा। यहाँ पे डाउनग्रेड किया गया है थर्टी प्रो से। और ये अगेंस्ट the light of shot देखो, जैसे ही सन हटता है तो क्या होता है, सन हटेगा एक्सपोजर अपना डाउन कर लेता है। डायनेमिक रेंज उतना बढ़िया वीडियोज़ में नहीं मिलेगा आपको जितना कि आपको फोटोज़ में मिल रहा था, ये चीज़ आप ध्यान रखना।
तो ये ऑटो फोकस टेस्ट है, ये ऑटो फोकस टेस्ट है हमारे वी थर्टी का। ऑटो फोकस ठीक ठाक ही मिलेगा, बहुत फास्ट नहीं है, ओकेश ऑटो फोकस है, कभी कभी फोकस लेता है, कभी कभी फोकस हंट करता है। स्लो यहाँ पे मिलेगा, बहुत फास्ट नहीं। तो वैसे अभी जो आप वीडियो देख रहे हो ये फ्रंट कैमरा में फोर के थर्टी एफ एस पर रिकॉर्ड हो रहा है। यहाँ पे आपको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलेगा, बट वाइडर व्यू काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ है। और ऑडियो क्वालिटी कुछ ऐसा है, वेदर आज कुछ हाई ब्राइटनेस वाला है नहीं, मतलब सन वन नहीं है तो कुछ ज़्यादा आपको दिखा नहीं सकते। वैसे काफ़ी अच्छा क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी है। तो गाइज़ ये लो लाइट का फोर के वीडियो है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ठीक ठाक विजिबिलिटी आपको मिल जाएगा। हम ये तो नहीं बोलेंगे कि प्रो जैसा विजिबिलिटी यहाँ पे मिल रहा है। एक्सट्रीम डार्क में हम मूव करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाता है, but still it's a good camera, front camera. Audio level भी आपको पता चल रहा होगा, ट्रैफिक आगे सामने है तो ट्रैफिक में कैसा आपको नॉइज़ लेवल वगैरह सारा कुछ मिलता है, तो ठीक ठाक ही मिलेगा। अच्छा है, फोर के वीडियोज़ आप रिकॉर्ड कर सकते हो। तो इस फ़ोन का डुअल व्यू मोड है जिसमें आपको फ्रंट और रियर कैमरा दोनों जो है एक साथ ऑन रहता है। ये ब्लॉगिंग में हेल्प करता है और टेन एटी पी पे आप इसमें रिकॉर्ड कर सकते हो वीडियोज़। तो अभी जो वीडियो देख रहे हो ये रियर कैमरा में रिकॉर्ड हो रहा है पोर्ट्रेट वीडियो मोड में, कुछ ऐसा क्वालिटी आपको मिल जाएगा। और ऑडियो अगर पीछे से आप लेते हो तो कुछ इस तरीके का ऑडियो मिलता है। आसपास में बहुत ज़्यादा नॉइज़ लेवल्स नहीं है, बट स्टिल थोड़ा बहुत आपको माइक वाइक का साउंड आ रहा होगा, तो कुछ इस तरीके का पोर्ट्रेट वीडियो आपको मिलने वाला है।
तो फ्रंट से आपको अच्छा ऑडियो क्वालिटी मिल जाता है, रियर में थोड़ा सा स्ट्रगल करता है। और ये स्लो मोशन का वीडियो है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छा क्वालिटी का स्लो मोशन है, कोई फ्रेम ड्रॉप या फिर हमको बहुत ओवर सैचुरेटेड या नॉइज़ वाला इशू हमको बिल्कुल नहीं दिखा, तो आप अच्छा स्लो मोशन निकाल सकते हो इससे।
तो दो दिन का बैटरी यूजेस के बाद 72
बैटरी बचा है, करीब डेढ़ घंटा का स्क्रीन ऑन टाइम है, तो आपको सेम वही मिलेगा V30 Pro जैसा ही।
तो फाइनली अगर एंड लाइन का बात करें तो थर्टी थाउजेंड के रेंज में आपको काफ़ी सारा कंपटीशन मिलता है इस फ़ोन को। एस ट्वेंटी वन एफ जो है अभी के टाइम में भी बहुत बढ़िया स्टैंड करता है और भी काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं, लेकिन इस फ़ोन में जो अच्छा चीज़ हमको ये लगा कि अल्ट्रा वाइड और फ्रंट कैमरा में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। फ्रंट कैमरा फोर के रिकॉर्ड कर सकता है। आपको काफ़ी सारे फ़ोन है जो इस सेगमेंट में फोर के सिक्सटी एफ भी देंगे रियर कैमरा में, यहाँ पे आपको फोर के थर्टी एफ तक का लिमिट है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा स्टैंड करता है, एक अच्छा कैमरा फ़ोन है। तो जिनको डे टू डे लाइफ में फोटोज़ वगैरह क्लिक करना है, फोटोग्राफी वगैरह करना है, उनके लिए काफ़ी बढ़िया कैमरा है। बढ़िया डायनेमिक रेंज, बढ़िया फ्रंट कैमरा, ये सब चीज़ आपको बहुत बढ़िया मिल जाएगा। तो ये फ़ोन बोल सकते हैं गर्दा उड़ाएगा। आप भी गर्दा उड़ाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।